नमस्ते बच्चो आज हम कच्छा बारा पार्ट वन केमिस्ट्री का चैप्टर टू विलियन सुरू करने जा रहे हैं बोर्ड की एक्जांस में यह चैप्टर बहुत इंपोर्टन्ट है लगभग 8 माक का यह चैप्टर पूछा जाता है जिसमें से 3 MCQ और 4 माक के अलग कोईशन 7 to 8 माक का होता है कभी 4 MCQ और 4 माक का कोईशन इस तरह के इसमें से कोईशन पूछे जाता है तो चैप्टर टू बिलियन है बिलियन समझने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि मिस्रण मिस्रण किसे कहते हैं मिस्रण के दो प्रकार समांग और विस्मांग तो दो या दो से अधिक पदार्थों का समांग मिस्रण बिलियन कहलाता है विलियन में जिस घटक अत्वा घटकों की मात्रा कम होती है उसे विले कहते है विलियन में जिस घटक की मात्रा अधिक होती है उसे विलायक कहते है जिस विलियन में एक विलायक और एक विले हो तो ऐसे विलियन को दुई अंगी विलियन कहते है समांग मिसरण में रहे कणों का आयतन का व्यास जो होता है दसकी खात माइनस 9 मीटर याट मिस वन ने 9 मीटर जितना होता है समांग मिसरण को जानने की क्रिया, जमने की क्रिया, कौथन अथवा centrifugation इत्यादी जैसी भौतिक विधी द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है अब हम जाते हैं विल्यन के प्रकारों पर विल्यन के मुख्य तीन प्रकार हैं ठोस विल्यन, द्रौव विल्यन, अथवा गैस विल्यन इस प्रकार ये तीन अवस्थाओं में दिखाई देता है विले और विलाय भी तीन अवस्था में प्राप्थ होते हैं किसी भी विल्यन की भौतिक अवस्था विलाय की भौतिक अवस्था पर से निर्धायत होती है ना कि विले की भौतिक अवस्था पर से अब विलियन के तीन प्रकार आपको ये कोश्टक दिखाई दे रहा होगा इसमें विलियन के मुख्य तीन प्रकार हैं टोस विलियन, द्रव विलियन और गैसी विलियन बहुतीक अवस्था वाले कॉलम में बिल्कुल ध्यान से देखिए विले और विलाए आप देख सकते हैं विले, किसी भी विलियन में विले जो है वो ठोस, द्रव, कैस तीनों अवस्थाओं में हो सकता है लेकिन विलायक उसी सरूप में होगा जिस प्रकार का विलियन होगा जिसे कि हमने लिया ठोस विलियन, ठोस विले अर्टोस विलायक हो, ऐसा विलेन का अगर हम हुधान देखते हैं, तो ताबा और जस्ते से बनी मिस्रधादू, यह आप सोने चान्दी के गहने, उनका भी उपयोग कर सकते हैं, सोने के गहने कभी भी प्योर नहीं होते, उसमें क विले ठोस हो ऐसा उधान लेते हैं तो पारा में बनाया गया जिंक एमालगम जिसे हम सरंस के रूप में भी जानते हैं गैसी विले और ठोस विलायक हो ऐसा उधान लें तो हार्डोजन गैस का पेडिनिम धातू पर अधिसोसन यह आप उधान देखेंगे द्रूवों के तो ठोस विले और द्रव विलायक हो ऐसा विलेन है सक्कर और पानी का समांग मिस्रण डेली अभी गर्मियों में चीनी और पानी का मिस्रण समने पियाई होगा सरबत तो चीनी ठोस पदार्थ है और पानी विलायक है द्रव सरुप में हम जानते हैं द्रव और द्रव विले औ विलायक दोनों द्रव वस्था में हो तो ऐसा उधान पानी और इथेनोल का समांग मिस्रन विले गैस और विलायक द्रव हो तो CO2 गैस का पानी में समांग मिस्रन या कोई भी कोल ट्रिंग आप देख सकते हैं इसमें CO2 होता है नेस्ट टाइप है गैसी विले विले ठोस हो और विलायक तो तीनों अवस्था में सेमी होगा यह नि गैस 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 और विले किसमें होगा ठोस द्रव और गैस तो ठोस विले और गैसी विलायक हो यह भी आपका नौन नेस्ट है द्रव विले और गैसी विलायक तो नम्यूक्त हवा अब वारिस में आप अनौन कर रहे होंगे नम्यूक्त हवा हवा में नम्यूक्त हवा में पानी घुला होता है पानी की नम्यूक्त हवा में विले द्रव और विलायक गैस होता है इस तरह विले गैस और विला यासुस खवा भी इसका उधारान हो सकता है